जिस तरह से हमने आपको पीछे वाली पेज में बताया उसी तरीके से यहां पे भी करना है तो इस पेज में क्या दिया है सबसे उपर हम पढ़कर आपको बताते हैं इसी तरह हम 124 चिडियों और 38 गिलहरियों को जोड़ सकते हैं पहले क्या करना है पहले सारे त्रिकोंड मतलब एक का जो त्रिकोंड वाला कार्ड है वो 7 रखकर 10 का समूव अलग कर लेते हैं जैसे हमने अभी पीछे बताया था आपको कि कैसे करना है एक एक का कार्ड अलग करना है तो यहां पे देखो 1,2,3,4,5,6,7,8 यहां दस कार्ड अलग कर लिए हैं दस भो गया है तो यहां पे दस चौकोर वाले कार्ड में एक दस अलग करके लिख दिया है बचा कितना है तीन त्रिकोंड वाला कार्ड बचा है दो त्रिकोंड वाला कार्ड बचा है ठीक है अब हम आपको बताते हैं कि यहां पे क्या करना है अब यहां लिखा है चिडियों की संख्या 124 कितनी है 124 और गिलहरियों की संख्या 38 है दोनों को प्लस करना है ठीक है अब देखेंग 10-10 के कितने कार्ड हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 कार्ड है 10-10 के कितने हैं 6 हैं तो 10, 20, 30, 40, 50, 60 कितना हुआ 60 हुआ ठीक है 10-10 के 60 हुआ तो यहां पे 100 है तो 162 यहां पे इसको जोड के लिखेंगे 162 खाली से जोडना ही और कुछ करना नहीं है ठीक है आगे पढ़ कर देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है इसलिए गिलहरियों और चिडियों की कुल संख्या कितनी है 162 दोनों को जोड के बताया गया यहां पे हीरन और खर्गोष की संख्या कितनी है 75 है पिछे हमने आपको पिछे वाले पेज में बताया था बुढ़े हीरने का हमारी कुल संख्या 240 थी देखो अब हम कुल मिला कर कितने है कितनी थी हीरन की संख्या 240 थी ठीक है लेकिन आप वो कितने बच्चे है वो पिछे आप देखे कि हीरन की संख्या कितनी है 48 ठीक है तुम अंदाजा लगाओ शेर का बच्चा घर गया या नहीं पीछे आपको यह सब दिया गया है बता चुके हैं इसका पता लगाने के लिए नीचे दिये गए खानों में जोड़ो पहले यहाँ पे चिडिया और गिलहरी की संख्या लिखने है चिडिया और गिलहरी की संख्या कितनी है? 124 फिर नीचे हीरान और खरगोस की संख्या लिखनी है दोनों को यहाँ पे जोड़ कर लिख देना है अब आगी देखते हैं क्या है? कितने बल्ब? इस पेज में बताया गया है कितने बल्ब? बल्ब के बारे में बताया गया है? देखते हैं क्या लिखा हुआ है बल्व के बारे में एक कार खाने में पहले दिन 270 बल्व बने पहले दिन कितने बने 270 दूसरे दिन कितने बने 123 बल्व बने पहले दिन 270 बने दूसरे दिन 123 कार खाने में एक खुल मिला कर कितने बल्व बने इसका मतलब यह है कि 270 और 123 को हम लोग को जोड़ना है जोड़ कर बताना है कि कितने बल बने नीचे भी वही बताया गया है कि पहले दिन 270 दूसरे दिन 123 बने फिर पूछा गया है कुल कितने बने तो नीचे यहां पर दिया गया है कि इसको जोड़ना है पहले दिन कितने बने थे 2070, तो 270 लिखेंगे, दूसरे दिन कितने बने थे 123, फिर दोनों को जोड़ना है, तो जब 0 में 3 जोड़ा तो 3 आया, उस साथ में 2 जोड़ा तो 9 और 2 में 1 जोड़ा तो 3 293 बल बने खुल किते बल बने 293 आप आगे देखते हैं क्या है बहुत फिर यह दिखाया गया है यहां एक दुकान दिखाई गई यह उसके बारे में कुछ बताया है देखते क्या है पहले दुकान दार रफी के पास 153 मु ठीक है पारस ने उसे 237 मुंबतियां और दे दी दुकानदार को 237 मुंबतियां और मिली अब रफी के पास कुल मिला कर कितनी मुंबतियां हो गई तो हम क्या करेंगे 153 और 237 को जोड देंगे ठीक है तो हमाँ पता चल जाएगा कि उसके पास कितनी मुंबतियां हो गई नीचे देखे यहाँ पे कॉलम में जो चोकर चोकर बनाए है कलरफुल है ग्रीन यलो रेज इसमें दिया है पहले दुकांदार के पास 237 मुंबतिया फिर पहले दुकांदार के पास 153 थी 237 उसे पारस ने और मुंबति दी तो दोनों को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि उसके पास कुल कितनी मुंबतियां हो गई ठीक है कितना आया 398 सुरी बच्चों यहाँ पे देखो यह 390 होगा कि यहाँ पे गलत लिखे से नीच दी गई कहानी के सवालों को हल करो पहले सवाल को पढ़ो फिर उसे अपने शब्दों में कहो लिखने से पहले जब आपका अंदाजा लगाओ एक ट्रेन में एक ट्रेन के डिब्बे में 132 लोग हैं कितने लोग हैं एक ट्रेन के डिब्बे में 132 हैं और दूसरे में कितने हैं 139 लोग हैं फिर पूछा गया है कुल मिलाकर दोनों डिब्बे में कितने लोग हैं तो इन दोनों को जब हम जोड़ देंगे तब हमें पता चल जाएगा कि कितने लोग हैं वैसे अपने हिसाब से त और सारे बच्चे कॉपी में ये करोगे, जोडोगे, तब तुम्हें पता चल जाएगा कि कुल कितने लोग ट्रेन के जिब्बे में हैं, अब इसके बाद खा नंबर में फिर दिया है, सोनु को 138 पत्थर मिले, सोनु को 138 मिले हैं, करीम को 44 पत्थर मिले, करीम है उसको 44, उन है, 138 प्लस 44, ठीक है, जोड़ेंगे, तो कितना आएगा, 8, 4, 12, के 2, हासिल 1, 4, 3, 7, और 1, यहां पे 8 आ जाएगा, और यहां पे 1, तो कितना हुआ, 182, कितना हुआ, 182 आया, इसी तरीके से नीचे भी दिया गया है, एक शिक्षिका अपने स्कूल में यह पतल लगाती है कि बच्चों को कौन से फल पसंद है, यहां पे पहले कॉलम में बच्चे लिखे हैं, दूसरे कॉलम में संत्रा लिखा, यानि फल का नाम, तीसरे में आम, फल के नाम लिखे हुए हैं, तो यह जो पहला कॉलम आएगा, इसमें लड़कियां, उसके नीचे लड़के, फिर दो 136 संत्रा कितना है, 136 संत्रा है, लड़कियों को 136 संत्रा पसंद है, संतरे जादा पसंद 136, और लड़के, 240 आम, ठीक है, 240 आम, अब इसमें देखो बताया गया है, बताया नहीं मैंने आपको कि 136 लड़कियों को ग्या पसंद है संत्रा और 240 लड़कियों को आम पसंद है उसी तरह नीचे वाले कॉलम में दे गया है कि 128 लड़कों को 128 लड़कों को संत्रा और 243 लड़कों को आम पसंद है ठीक है अब इसे और इसे जोड़ कर यहाँ पे लिखना है कुल कितना आम है और कुल कितना संत्रा है तो इसे आप लोग अपने आप जोड़ोगे कितने बच्चे ऐसे हैं जो संत्रे पसंद करते हैं 264 बच्चे ऐसे हैं जो संत्रा पसंद करते हैं यह मैंने आप हैं पर जोड़ कर लिखकर आपको बताया है, कितने बच्चे ऐसे हैं जो आम पसंद करते हैं, वो भी जोड़ कर मैंने आपको बताया है, चार सो तीरासी बच्चे आम पसंद करते हैं कुल मिलाकर इसकूल में कितने बच्चे हैं कुल मिलाकर इसकूल में कितने बच्चे हैं अब क्या करोगे जो यहाँ पे दो सो चौ साइड और चार सो तीरासी दिया गया है इनको जोड देंगे तो हमें पता चल जाएगा कुल कितने बच्चे हैं तो कितने आए 747 बच्चे कुल मिलाकर कितने बच्चे आए 747 लड़कियों की संख्या 350 से ज़्यादा है या कम उपर देखो कि कितनी है 350 से ज़्यादा है या कम यहाँ उपर देखोगे तो पता चलेगा जहां पर यह लड़किया लिखा है यहां पर देखोगे तो पता चलेगा 350 से ज़्यादा है इन दोनों को जोड़ोगे तो पता चलेगा 136 और 240 जब जोड़ोगे तो वालू पड़ जाएगा तो जादा है लड़कियों की संख्या 350 से जादा है अब बच्चों अब देखो यहाँ पे क्या है अभ्यास का समय यहाँ पे हमको जोड दिया गए है जोडना है जैसे संख्या दी गई है 345 प्लस बामन 345 प्लस बामन तो 345 में जब बामन जोड़ोगे तो कितना आएगा इसे अलग कॉपी में करोगे और सारे बच्चे आप लोग देखोगे की कैसे किया जाएगा 345 उसके नीचे प्लस का निक्सान लगाओगे और बामन लिखोगे अब 5 और 2 जोड़ोगे तो 7 हो जाएगा और 4 और 5 जोड़ोगे तो 9 हो जाएगा तो कितना आएगा 357 कि 397 आएगा बिटा हाँ इसी तरीके से ये सारे जोड़ आपको अपनी कॉपी में करने है और खा में भी देखो का ये नंबर था खा में देखते हम लोग क्या है ये दिया हुआ है यहाँ पे भी जोड़ करना है 319 दिया है उसके नीचे 323 दिया है अब हमी दोनों को जोड़ेंगे ठीक है जोड़ना है बस और इस पे कुछ भी नहीं करना है आपको 319 में जब 323 जोड़ेंगे तो कितना आएगा 9 में 3 जोड़ोगे तो 12 आएगा 12 के 2 यहाँ लिखोगे एक हासिल लगाओगे 2 एक 3 और एक हासिल जोड़ोगे तो 4 हो जाएगा ठीक है और 3 और 3 जोड़ोगे तो 6 है जाएगा तो हुआ 642 इसी तरह के बाकी जोड़ आपको अपनी कॉपी में करने हैं और किताब में भी करने दें कॉपी में लिखकर सबको करना है अब यहाँ पर क्या बताएगा इस पेज में हम लोग देखते बिटा हर संख्या को लिखने के चार अलग-अलग तरीके पता लगाओ जो संख्या दी गई है उसको अलग-अलग धंग से लिखकर हमको अलग-अलग तरीके से लिखकर पताना है अगर तुम पहले बॉक्स की सारी संख्याओं को जोड़ते हो तो तुम्हारा उत्तर हमेशा उनसट आएगा तो हम देखते हैं यहाँ पे दिया है यहाँ नीचे कॉलम में जिया है उनसट आएगा अब उनसट को अलग-अलग तरीके से हमें जोड़ना है ठीक है यहाँ नीचे बताया गया है पचास और नौ है ना तो इस तरीके से लिखा दूसरी संख्याओं यहाँ पे दी गई है उठात्तर 78 में हम 40 और 38 जोड़ेंगे तो 78 आएगा अलग-अलग धंग से इसको जोड़ के बताना है फिर 70 में जब 8 जोड़ोगे तब 78 आएगा यहाँ पे यह दिया गया है आपको बताया गया उसी तरीके से यहाँ पे 78 का जोड़ बताया गया है फिर 30 प्लस 48 करोगे तब भी 78 आएगा फिर 60 प्लस 18 करोगे तब भी 78 आएगा तो अलग-अलग तरीके से इसको जोड़ कर अलग-अलग धंग से आपको बताना है देखिया हमने यहाँ पे दो करके आपको दिखाए है और नीचे का खुद आपको करना है उसकी प्रक्टिस आपको करनी है अब यहाँ पे इस पेज में बेटा आप सब देखो क्या लिखा हुआ है मोहन का बस्ता खो जो नीचे चित्रे दिया गया है उसमें बस्ता नीचे बनाए लेकिन मैं पहले आपको उपर का बताती हूं कि उपर क्या लिखा है सभी सवालों को अपने मन में हल करो और खाने में लिखो यहाँ पे सामने खाना बना हुआ है उसमें 75 प्लस 20 दिया है यहाँ पे 90 दिया गया है 90 प्लस 60 नब्बे में 60 जोडना है तो सबसे पहले करोगे यहाँ पे 0 लिख दोगे और 9 और 6 जोड़ोगे तो क्या आएगा अपनी कॉपी में करने हैं कहा तक ठा नमबर तक ठा नमबर तक जोड़ आपको अपनी कॉपी में करके लिखना है बच्चों अब हम यहाँ पे देखेंगे नीचे यह जो चार्ट जैसा बना यह क्या बना हुआ है ध्यान से देखते हैं और पढ़ते हैं कि इसमें हम लोग को करना क्या है ठीक है बिटा इन जबाबों को क्रम से इस हरे बाग में धूनते जाओ तुम्हारे जबाब सही होंगे तब ही तुम सही रास्ते से बस्ते थक पहुच पाओगे नहीं तो भटक जाओगे यहाँ पे बैक दिया गया है उसके पास हमें आना है यहाँ पे टीर लगी हुई है एरो एक सो पच्चास से हम लोग जब चलेंगे तो अठावन पे आएंगे अठावन से सही क्रम में आना फिर 29 फिर आ गए हैं बैक पर ठीक है इस तरह से करना है पेटा आप सबको यहाँ अब देखो पेटा इस वेज में यह बताया गया है कार्ड का खेल देखेंगे आप दो बच्चे हैं जो कार्ड से खेल रहे हैं लेकिन हम आपको बताते हैं कि क्या लिखा हुआ है वो कर बताते हैं एक दिन बंशरी और गोपु खेल खेल रहे थे बंशरी और गोपु दोनों खेल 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 रहे थे बंशरी ने गोपु को अलग अलग संख्याों के तीन कार्ड दिये टीक है उसने कार्डों को दो तरीके से रखा देख लो उपर दिया गया 1str10 फिर 100-120 बरब अबर कितना आया 30, 150 में से जो 120 घटाया तो 30 आया, फिर 150 माइनस 30 किया तो 120 आया, अलग-अलग तरीके से उसे घटाना है, तो और या जोड़ना है, बस यही बताया गया है इसमें, बंसरी ने उसे इस तरीके से रखा, 120 प्लस 30, तब 150 आ गया, फिर 30 प्लस 120, अलग-अलग जं इधर ले आये हम, और 120 इस साइड लग दिया, फिर 150 आ गया, इसी तरह नीचे की संख्यात ही गई है, उन्हें भी तुमें जोड़कर अलग-अलग धंक से बताना है, जो हमने उपर आपको करके बताया है, और नीचे वाला आपको करना है, जैसे दिया गया है 50, ठीक है, 70 औ ठीक है ना, उसके बाद फिर दिया है 50, 20 और 70, तुम सबसे पहले क्या करेंगे, 70 में से माइनस कर दिंगे, 20 घटा दिंगे, तो 50 आ जाएगा, और फिर क्या करेंगे, 70 लिखेंगे, और माइनस 50 कर दिंगे, फिर 20 आ जाएगा, इस तरीके से नीचे ये खा नमबर दिया गय है, उसे आप लोग अपनी कॉपी में करके प्रेक्टिस करोगे, ठीक है, अब ये तुम्हारा प्रक्रांटीन पूरा हुआ, अपनी कॉपी में अच्छी तरीके से प्रेक्टिस करोगे सारे बच्चे, हाँ बिटर, चलो, बाई